नमस्कार, स्वागत है आपका Self Study के चैनल पर। और आज हम अपनी इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं कि जो इंडियन रेलवे है उन्होंने एक बात बोली है कि उनके पास पेंशन देने के लिए पैसे नहीं है और उन्होंने इसके लिए जो फाइनेंस मिनिस्ट्री है उससे हेल्प मांगी है। यानी रेलवे के पास जो भी एम्प्लॉय जो रिटायर हो चुके हैं उनको पेंशन जो देता है उसके पास अब रुपए नहीं बचे हैं कि भाई हम आपको पैसे दे सकें आपके पेंशन के। तो इसलिए उन्होंने फाइनेंस मिनिस्ट्री के पास जाके हेल्प मांगी, कृपया करके हमारी हेल्प करिए ताकि जो हमें पेंशन दे सकें। और ये अभी पहली बार नहीं हुआ है, पहले भी इससे कई बार पहले रेलवे जो है वो फाइनेंस मिनिस्ट्री के पास जाके हेल्प मांग चुकी है। अब अगर पैसे नहीं है रेलवे मिनिस्ट्री के पास तो क्या रेलवे में नई भर्ती नहीं आ पाएंगी? ऑब्वियसली देखिए, अगर किसी के पास पैसे होते हैं तभी तो वो जाके आगे बिजनेस करता है, बिजनेस करता है तो वो नई हायरिंग करता है। ये सेम कॉन्सेप्ट जो है वो यहाँ पर रेलवे में भी चलता है। अगर रेलवे के पास पैसे होंगे तो वो नई भर्ती लाएगा, अगर नहीं होंगे तो ऑब्वियसली वो भर्तियों के अंदर कटौतियां करेगा। तो ये सारी चीजें जो हैं वो इस पैसे से लेकर जुड़ी हुई हैं। और तब भी जब भी आप कभी बजट देखें और आपको लगे कि क्या रेलवे में नौकरी आने वाली है नहीं आने वाली है, इसको आपको क्लियर करना हो तो आप देखिए बजट में रेलवे के लिए कितना पैसा आवंटित किया गया है, तो वहां से आप चीजें समझ जाएंगे कि क्या रेलवे अब भर्तियां निकालेगा कि नहीं निकालेगा। फिलहाल इस बार का जो बजट था 2023-24 में, इसमें काफी ज्यादा जो है इसके लिए एलोकेट किया गया था रेलवे के लिए, तकरीबन दो पॉइंट चार जीरो लाख करोड़ रुपए जो वो रेलवे के लिए रखा गया था। फिर भी ये पैसा इतना पर्याप्त नहीं हुआ रेलवे के लिए कि वो पेंशन दे सके। इन तमाम चीज़ों को हम बहुत अच्छे से कवर करने वाले हैं। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले पीडीएफ के लिए मैं बता देता हूँ, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम का एक लिंक दिया मिलेगा, तो जाकर आप वहां से इस वीडियो की पीडीएफ जो है वो डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। ये न्यूज़ कहाँ से आई? यहाँ पर आप देखेंगे Business Standard, इसमें जो न्यूज़ छपती है 16 अगस्त की एक न्यूज़ है। इसमें बोला गया कि रेलवे ने हेल्प मांगी है, seek finance ministry help again, यानी दोबारा, टू मीट पेंशन लाइबिलिटीज। जो पेंशन का भार जो रेलवे के ऊपर बढ़ गया है उसको कम करने के लिए, ये उसको पूरा करने के लिए रेलवे ने फाइनेंस मिनिस्ट्री से हेल्प मांगी है। ये न्यूज़ जो है Business Standard के द्वारा जो है वो छापी गई और यहाँ पर सारी चीज़ें बताई गई कि भाई साहब जो पेंशन जो है वो क्यों नहीं दे पा रहा है रेलवे, क्या रीज़न है इसके पीछे, इसको भी हम कवर करेंगे। फिलहाल ये जो है नव भारत टाइम्स हो गया है, ये बीएस हो गया यानी Business Standard हो गया, इनके अंदर अलग-अलग न्यूज़पेपर में ये जो न्यूज़ है वो छपी है। ये नव भारत टाइम जो हिंदी है उन्होंने लिखा कि रेलवे के पास नहीं है पेंशन देने के पैसे, फाइनेंस मिनिस्ट्री से मांगी हेल्प। अब बात कर लेते हैं एक बार, अभी 10 अगस्त को एक महारैली निकाली गई Old Pension Scheme के लिए यानी ओपीएस के लिए। अभी जैसे आपको पता है, अरे कहाँ गायब हो गया, ओके, जैसे आपको पता है कि 2000 जनवरी 1 2004 से जो पेंशन स्कीम जो है वो Old Pension Scheme जो है वो बंद कर दी गई, उसकी जगह पे एक न्यू पेंशन स्कीम जो है वो एक लाई गई, एनपीएस जिसको कहते हैं, नेशनल पेंशन स्कीम जो है यहाँ पर लाई गई। अब 10 अगस्त को रामलीला मैदान में Delhi में एक बहुत भारी संख्या के अंदर रेलवे कर्मचारी, राज्य सरकार के कर्मचारी वहां पर पहुंचे ओपीएस के लिए, यानी Old Pension Scheme के लिए। यहाँ पर ओपीएस आपको दिखा हुआ मिल रहा है, इसका मतलब है Old Pension Scheme बहाली। और इस योजना, इस महारैली के अंदर आप देखेंगे ये न्यूज़ बहुत कम कवर की गई, द हिंदू में इसको हाईलाइट किया गया है, लेकिन बहुत सारे जो मीडिया हाउसेज हैं उसके अंदर इसको नहीं दिखाया गया। यहाँ पर लगभग दो लाख के करीब जो है वो कर्मचारी पहुंचे थे। आप देखिए रेलवे के अंदर तेरह लाख कर्मचारी जो है वो अभी हैं फिलहाल। अब इसके अलावा देखिए जो, जो राज्य सरकार के कर्मचारी है वो भी इसके अंदर शामिल हुए, उन्होंने भी ओपीएस के लिए मांग उठाई। इस न्यूज़ को बहुत दबाया गया है। आ, ये आप द हिंदू के अंदर देख रहे हैं। मैंने जब यहाँ पर किसी देखिए कि टीवी के अंदर मैंने इसको सर्च करने की कोशिश की कि भाई कहीं टीवी के अंदर इसको दिखाया गया, तो वहां पर कहीं पर भी पता नहीं चला कि ओपीएस को लेकर इतनी बड़ी महारैली हुई और किसी भी मीडिया हाउस ने उसको कवर किया, ऐसा कहीं नहीं हुआ। तो इसको चलते हुए देखिए ओपीएस क्या है, Old Pension Scheme, एनपीएस क्या है, नेशनल पेंशन स्कीम। यानी इसके अंदर क्या है, आपको रुपए जो है आपकी पेन, आपकी जो सैलरी मिल रही है, मान लीजिए आपकी सैलरी मिल रही है, आपकी उस सैलरी का चौदह परसेंट से दस परसेंट से लेके चौदह परसेंट सरकार अपने पास रख लेगी, और उतना ही सरकार, मान लीजिए आपने ढाई सौ रुपये दिए, आपकी आपकी सैलरी में से ढाई सौ रुपये कटे, उतना ही सरकार जो वो ढाई सौ रुपये मिलाकर एक तरीके से आपके लिए रिटायरमेंट का फंड तैयार कर रही है। अब आपकी सैलरी में से वो कट रहा है। पहले क्या होता था ओपीएस में, ओपीएस में ये होता था कि आपकी सैलरी में से नहीं कटता था, वो जब आप रिटायर होते होंगे, अब रिटायर होने के टाइम में जो आपकी सैलरी होती थी उसका पचास परसेंट प्लस में डीए जो होता था, बेसिक प्लस में डीए, उसको जो है आपको दिया जाता था। तो ये सब चीजें होती थी। लेकिन अब क्या हो रहा है, अब आपकी सैलरी में से वो कटेगा, कंट्रीब्यूटरी स्कीम एक तरीके से। तो केंद्र और राज्य सरकारों के एम्प्लॉयर्स ने 10 अगस्त को पेंशन की पुरानी स्कीम बहाल करने की मांग को लेकर Delhi के रामलीला मैदान में एकजुटता दिखाई। इसे पेंशन राइट्स महारैली नाम दिया गया। इसका आयोजन जो है joint forum for restoration old pension scheme और national joint council of action की तरफ से किया गया। इसमें रेलवे एम्प्लॉयज और शिक्षकों ने भी भाग लिया। बहुत सारी संख्या के अंदर यहाँ पर लोग आए थे। ओपीएस जैसे मैंने आप लोगों को बताया कि ये क्या होता है कि दो हज़ार चार एक जनवरी से बंद कर दी गई। इसके अंदर क्या होता है कि आपकी जो पेंशन, आपकी जो सैलरी लास्ट जब आप रिटायर होने वाले होते हैं उसका हाफ प्लस में डीए आपको दिया जाता था। एनपीएस के अंदर ऐसा नहीं है। एनपीएस के अंदर मान लीजिए कि इसमें क्या है, आपने कुल टोटल एक्स अमाउंट जमा कर दिया आपकी रिटायरमेंट तक।
इस अमाउंट में से 40% तो आपको दिया जाएगा टैक्स फ्री, बाकी जो 60% है वो मार्केट में, शेयर मार्केट में लगा दिया जाएगा और वहां पर मार्केट के आधार पर आपको जो है पेंशन दी जाएगी। मार्केट में ऊपर नीचे हो गया तो भैया आप समझो आपकी सैलरी गई। अब इसको लेकर काफी सारे तर्क हैं पब्लिक के अंदर। पब्लिक कहती है कि देखिए आपको क्या जरूरत है Old Pension Scheme की, आप न्यू पेंशन स्कीम से काम क्यों नहीं चला सकते, यानी एनपीएस से काम क्यों नहीं चला सकते। इसके तर्क में बहुत सारे आ, मतलब कि जो सरकारी जॉब में है या फिर सरकारी जॉब में नहीं है, जो ओल्ड पेंशन को एक तरीके से बहाल करना चाहते हैं उसके पक्ष में, तो वो ये कहते हैं कि देखिए हमने इतने साल जो है रेलवे को दिए या फिर अदर डिपार्टमेंट को दिए, गवर्नमेंट को दिए, जब हम रिटायर हो जाते हैं साठ साल की एज में तब हम क्या करें? अगर मान लीजिए पैसा नहीं बना इतना, तो मतलब कि इतना रिटायरमेंट के टाइम में जितना मिलता है Old Pension Scheme में उतना नहीं मिल रहा है, उससे बहुत कम मिल रहा है, तो हम कैसे गुजारा करेंगे? तो ये सब चीजें निकल के सामने आती हैं। और एक जो तर्क यहाँ पे दिया जाता है कि हमने इतने साल नौकरी की गवर्नमेंट में, वहां पर अपनी एनर्जी वहां पर इतनी हमने दी, ईमानदारी से हमने काम किया, लेकिन जो पांच साल के लिए जो विधायक चुन के आते हैं, जो सांसद चुन के आते हैं, उनको जो पेंशन दी जाती है तो वो उनको वो क्यों मिल रही है? वो तो एक तरीके से सोशल वर्क है ना, तो सोशल वर्क के लिए वो पैसा क्यों ले रहे हैं? तो ये सारे काफी सारे तर्क जो है वहां पर दिए भी जाते हैं। अब बात कर लेते हैं एनपीएस, ये मैंने आप लोगों को बताया। देखिए न्यू पेंशन स्कीम मैं ये कहूं कि अकेली भाजपा ले आई थी ऐसा नहीं है, Congress भी उसके अंदर शामिल थी। Congress और भाजपा में सहमति बनी थी। इन्होंने यह माना था कि देखिए केंद्र और राज्य सरकारों को Old Pension Scheme जल्द से जल्द खत्म कर देनी चाहिए, नहीं तो कुछ सालों में पेंशन के भारी बोझ से सरकारों का दम घुट जाएगा, ये बात बोली गई थी। और अब Congress ही जो है वो अलग अलग राज्यों में जैसे जैसे आ रही है तो वहां पर ओपीएस जो वो लागू करी है, जैसे हिमाचल प्रदेश हो गया या फिर राजस्थान हो गया, वहां पर ओपीएस चल रही है। इसको चलते अलग अलग राज्यों में ओपीएस की मांग बढ़ती जा रही है, सेंटर में ऑब्वियसली बढ़ते बढ़ रही है। अब देखिए तेरह लाख कर्मचारी हैं रेलवे के अंदर, उनसे जुड़े जो लोग हैं वो उनके ऊपर कितना प्रभाव पड़ रहा होगा ओपीएस के कारण। ऑब्वियसली ओपीएस जो है वो बहुत सारे लोगों को मिल भी रही होगी, मिलेगी भी, आगे आने वाले कुछ सालों में जो रिटायरमेंट होंगे उनको भी ओपीएस मिलेगी। लेकिन 2004 के बाद जो जो लोग रेलवे के अंदर या अलग डिपार्टमेंट में शामिल हुए हैं, अदर गवर्नमेंट सर्विसेज कर रहे हैं, उनको जो पेंशन नहीं मिलेगी तो वो कितने ज़्यादा प्रभावित हो रहे हैं, वो सरकार के ऊपर किस तरीके से एक तरीके से दबाव बनाने का काम कर रहे हैं, तो इन चीज़ों को भी समझना होगा। अब चलते हैं हम कि एनपीएस का लाभ उठाने वाले जो एम्प्लॉयज़ के पहले बैच 2034 से पहले रिटायर रिटायर होने की कोई उम्मीद नहीं है। अब काफ़ी सारी जो चीज़ें मैं सुन रहा हूँ कि देखिए आप जब रिटायर होंगे तो आपको इतना पेंशन मिलेगा, या फिर कई कई बार एक ऐसी न्यूज़ भी आती है हमारे सामने, देखिए ये एनपीएस के तहत रिटायर हुए हैं, इनको बारह सौ रुपये या हज़ार रुपये मिल रहे हैं। तो एक चीज़ समझिए, 2004 में ये स्कीम आई। मान लीजिए कोई व्यक्ति जो है 30 साल की एज में, मैक्सिमम एज तो सेंटर पे 30 साल ही होती है, 30 साल की एज में जो है यहाँ पर वो शामिल हुआ। 30 साल की एज में जो वो यहाँ पर शामिल हुआ तो 30 साल उसकी सर्विस के बच गए होंगे, 30 साल सर्विस के बच गए होंगे तो कितना 2034 ही बनता है, या मैक्सिमम टू मैक्सिमम 2030 कर लीजिए भाई, किसी में 32 साल होती होगी, 32 साल की एज में शामिल हुआ होगा। तो यहाँ पर आप देखेंगे तो 2034 से पहले तो कोई उम्मीद नहीं है कि भाई एनपीएस का जो लाभ उठाने वाला जो बैच है वो यहाँ पर रिटायर हुए। लेकिन अभी आप देखेंगे Delhi के रेल भवन जैसी जगहों पर खाली समय में एम्प्लॉयर्स यह चर्चा कर रहे हैं कि उन्हें रिटायरमेंट के टाइम पे कितना रुपया मिलेगा, और ये दावा वो करते हैं कि Old Pension Scheme के तहत जो उन्हें पैसा मिल रहा था उसके मुकाबले बहुत कम पैसा मिलेगा एनपीएस के बतौर पेंशन के रूप में। यह सही भी है क्योंकि देखिए Old Pension Scheme एक अश्योर्ड गारंटी है, राज्य सरकारों के खदानों पर आधारित अभी भी जो एम्प्लॉयर्स के लिए एक आकर्षक बनी हुई है Old Pension Scheme. देखिए किसी भी Government Job में जाने से आप कोई भी व्यक्ति जो है वो Government Job की तैयारी कर रहा है तो आप उससे पूछेंगे सबसे बड़ा लाभ क्या है, तो यही है कि देख मुझे तो सैलरी एक ऑन टाइम मिलेगी, एक सबसे बड़ी सिक्योरिटी मुझे मिल रही है, और साथ ही साथ जब मैं रिटायर हो जाऊंगा देखो मुझे एक पेंशन मिलेगी। तो सबसे बड़ा लो लुभावनी जो स्कीम है वो है ओपीएस, Old Pension Scheme, जो लोगों को लुभाती है सरकारी जॉब की तरफ। अब वो पचास फीसदी जो है वो बतौर पेंशन रिटायरमेंट के बाद मिलता था सैलरी का, तो वो अब नहीं मिलेगा, तो सोचिए कितना ज्यादा उनके ऊपर प्रभाव पड़ा है। यह गारंटी जो है एनपीएस में नहीं मिलती है, ये कंट्रीब्यूटरी स्कीम है, ध्यान रखना कंट्रीब्यूटरी, ये थोड़ा सा मैंने अलग अलग लिख दिया। कंट्रीब्यूटरी स्कीम है जिसमें पेंशन के लिए तैयार होने वाला जो फंड है वो एम्प्लॉयर्स के कंट्रीब्यूशन और बाजार की स्थितियों पर निर्भर करता है। ये ध्यान देने वाली बात है, बाजार की स्थितियों पर निर्भर करता है। अगर बाजार में ऊपर नीच हो गई, ऊंच नीच हो गई, तो समझिए आपका पैसा डूबने की कगार पर हो सकता है भाई, ये सब चीजें हैं। अब देखिए रेलवे में है तेरह लाख एम्प्लॉयर्स, पंद्रह लाख जो है पेंशनर्स हैं, तेरह लाख करंट काम कर रहे हैं, पंद्रह लाख जो है पेंशन ले रहे हैं, ये सब चीजें हैं आपके सामने। पिछले कुछ दशकों में रेलवे एम्प्लॉयर्स की पेंशन पर होने वाला जो खर्च है रेल मंत्रियों के लिए एक तरीके से गले का फंदा बना हुआ है। फाइनेंस फाइनेंशियल ईयर 2022-23 में रेलवे का जो पेंशन फंड बिल है वो साठ हजार करोड़ रुपए था। ये जो बजट का जो आप देखेंगे ना दो पॉइंट चार जीरो लाख करोड़, उसका जो एक तरीके से परसेंटेज निकालें तो उसका 25% हुआ। यह आंकड़ा लगातार बढ़ रहा है। फाइनेंशियल ईयर 2023 में यह उम्मीद की जा रही है कि जो साठ हजार करोड़ रुपए है वो सत्तर हजार पाँच सौ सोलह करोड़ रुपए होने का अनुमान है, लेकिन यहाँ पर उसका नेट आंतरिक रिवेन्यू जो है वो दो पॉइंट छह पांच लाख करोड़ रुपए होगा। यानी अब ये बात करें इसके ऊपर जो परसेंटेज है वो 26% हो जाएगा। इससे ये पता चला कि पेंशन की देनदारी है वो तो बढ़ती जा रही है, लेकिन उस हिसाब से जो बजट जो है रेलवे के लिए वो कम होने होता जा रहा है। अब जो सबसे बड़ा मतलब बढ़ रहा है लेकिन उस हिसाब से नहीं बढ़ रहा है जितना बढ़ना चाहिए था। अब बात करते हैं हम ये जो कैग है, एक रिपोर्ट जो है यहाँ पर कैग के द्वारा भी निकाली गई। देखिए, पेंशन पर रेलवे का इतना ज़्यादा खर्चा बढ़ रहा है कि वो सुरक्षा जैसे जो जरूरी मुद्दे हैं उनके ऊपर पर्याप्त पैसा नहीं मिल पा रहा। यहाँ ध्यान देने वाली बात है, जो कैग है उसने अपनी रिपोर्ट में बात बोली है। ये कैग ने भी बोली है कि एक आर आर एस के यानी रेलवे राष्ट्रीय सुरक्षा कोष बनाया गया था, जिसमें ये बात बोली गई थी कि पांच साल में इस कोष के अंदर एक लाख करोड़ रुपए होना जरूरी है, जो अभी तक नहीं हुआ है। अब आर आर एस के क्या है? देखिए, आर आर एस के जो है वो एक तरीके से 2017-18 में इसको गठित किया गया था, जिसमें बोला गया था कि पांच साल में एक लाख करोड़ रुपया इसके अंदर शामिल होना चाहिए। जो बजट से पिचहत्तर परसेंट परसेंट जो है इसमें शामिल किया जाएगा, बाकी जो है वो रेलवे जो है अपनी तरफ से पचास पच्चीस परसेंट इसके अंदर वो मिलाएगी। इसको क्यों बनाया गया था? इसको बनाया गया था कि जो अलग-अलग जो डिपार्टमेंट है, जो सेफ्टी फंड है, सेफ्टी से रिलेटेड जो फंड्स हैं, उनको एक साथ एक ही हेड बना दिया जाए। भाई आप अलग-अलग डिपार्टमेंट ना बनाइए, अलग-अलग आप फंड ना बनाइए, आप एक ही फंड बना लीजिए जिसका नाम आर आर एस के रख दिया गया, इसके अंदर ही पैसा डाल दीजिए और यहाँ से ही जो सेफ्टी रिलेटेड इशू है इससे रिलेटेड आप पैसा निकालना चाहें तो यहाँ से निकाल दीजिए। तो ये सब चीज़ें जो है वो आर आर एस के तहत में रखी गई थी। रेल मंत्रालय ने कैग की रिपोर्ट को खारिज कर दिया। ऑब्वियसली वो तो खारिज करेगी। उन्होंने अपना डेटा पेश किया। उस डेटा में उन्होंने कहा कि देखिए, लाइन जो रेलवे लाइन के नवीनीकरण यानी कि नई लाइन बिछाना, जो खराब हो गई है उसकी जगह पर और जो न्यू करना उसको, तो पिछले पाँच सालों में 2017 से लेकर 2022 तक अट्ठावन हजार पैंतालीस करोड़ रुपए जो है वो यहाँ पर खर्च हुए नवीनीकरण के लिए, रेलवे की नवीनी लाइन की नवीनीकरण के लिए। एक ध्यान रखना इस चीज पे। उसने यह भी कहा कि सुरक्षा से जुड़े कामों पर एक दशमलव सात आठ लाख करोड़ रुपए खर्च हुए। इसमें track, river bridge, railway okay crossing bridge, railway crossing road हो गया, ओवर ब्रिज हो गया, रोड अंडर ब्रिज हो गया, सिग्नलिंग से जुड़े मुद्दे हो गए। अब आप देख रहे होंगे तो गेट जो होते हैं ना, वो जो फाटक कहते हैं, अब उनको हटाया जा रहा है, तो उनको हटाने के लिए पुल जो है वो ऊपर से बनाए जा रहे हैं सड़क के, मतलब रेलवे के ट्रैक से, कुछ नीचे से गुजारे जा रहे हैं। तो ये सारी चीज़ें कर रहे हैं, इनको बनाने में, इनको इनके लिए खर्च करने में इतना ज़्यादा खर्चा आ रहा है, ये बात बोली है रेलवे ने। और अगर इनकी ये बात मान भी ले कि आर आर के तहत जो ये खर्च अमाउंट जिन्होंने रेलवे ने जो दावा किया, अगर ये मान भी लें तो कहा गया है कि 98% से ज़्यादा जो ऑपरेटिंग राशियों की वजह से रेलवे के पास पूंजीगत खर्च के लिए ज़्यादा पैसा नहीं बचता है। मतलब आपने इतना ज़्यादा पैसा तो यहीं खर्च कर दिया, बाकी काम के लिए तो आपके पास पैसा बचा ही नहीं, तो इस वजह से उसे लोन लेने के लिए मजबूर होना पड़ता है। ये खुद रेलवे रिपोर्ट बोली है भाई, रेलवे ने ये बात बोली है। अगर उनकी बात को माने भी तो अलग काम के लिए उनके पास पैसा कहाँ बचता है। रेलवे के पास नहीं है पेंशन देने के पैसे, फाइनेंस मिनिस्ट्री से मांगी मदद। अब इसको देखें, देखिए रेलवे ने कहा कि देखिए कोरोना महामारी आई, लागत में बढ़ोतरी हुई, लागत में मतलब कि जो रेलवे का जो खर्चा है वो बढ़ रहा है, ऊपर से कोरोना आ गया, दो साल कोरोना की मार चपेटी, उससे क्या हुआ, जो नेट रिवेन्यू बहुत ज्यादा बुरी तरह प्रभावित हुआ। देखिए रेल तो बंद चलनी बंद हो गई, रेल चलनी, देखिए रेल को पैसा कहाँ से मिलता है? पैसा मिलता है उसको पैसेंजर से और फ्रेट मतलब की जो मालगाड़ी होती है वहां से। अब वो बंद हो गई तो पैसा कहाँ से आएगा? कहीं से नहीं आएगा। जिससे क्या हो रहा है कि रेलवे के लिए पैसा देना पेंशन के लिए मुश्किल हो रहा है। उसने एक बार फिर से, ये पहले भी हो चुका है और फिर से इसने जो है फाइनेंस मिनिस्ट्री से हेल्प भी मांगी है, गुहार लगाई है। Business Standard की एक report में दावा किया गया है। report के मुताबिक संसद में पिछले हफ्ते पेश एक Action Taken Report में यह बात सामने आई है। रेलवे पर संसद की Standing Committee on Railway से report मांगी थी कि उसकी सिफारिशों पर रेलवे ने क्या-क्या कदम उठाए हैं। इसमें रेलवे ने कहा था कि देखिए 2022-23 में वो अपने दम पर पेंशन का भुगतान करेगा और उन्होंने कहा कि वो सफल भी रहा, ये रेलवे ने बोला। लेकिन जब Standing Committee ने इसके ऊपर जोर दिया रेलवे के ऊपर, तो इन्होंने कहा कि हाँ हमने थोड़ी बहुत तो हेल्प मांगी है, ये बात सामने आई। देखिए report में यह भी कहा गया कि फाइनेंस मिनिस्ट्री ने पहले तो रेलवे के इस अनुरोध को ठुकरा दिया था कि भाई हम आपकी हेल्प नहीं करेंगे, लेकिन रेलवे ने यह मुद्दा जोर जोर से फाइनेंस मिनिस्ट्री के सामने हटा उठाया और उन्होंने कहा कि आप विचार विमर्श कर लीजिए। और यह बात बोली गई कि 2023-24 में पेंशन के लिए तौर पर बासठ हजार करोड़ रुपए देने पड़ सकते हैं और इसके लिए रेलवे ने सत्तर हजार करोड़ रुपए रखी कि आप हमें सत्तर हजार करोड़ रुपए दे दीजिए। अब बजट के ऊपर आ जाते हैं। देखिए 2023 में जो बजट पेश किया गया निर्मला सीतारमण जी के द्वारा, उसमें रेलवे के लिए 2.4 लाख करोड़ रुपए ये रुपए रखे गए हैं, जो बहुत ज्यादा है। अभी बताएंगे आपको कितना ज्यादा है। बजट में रेलवे की नई योजनाओं के लिए पिचहत्तर हजार करोड़ रुपए का फंड जो है वो इसके लिए ऐलान किया गया। अब देखिए रेलवे बजट की कुछ खास बातें, इतना रुपया जो मैंने आप लोगों को बताया आवंटित किया गया है, जो 2013-14 के मुकाबले 9 गुना अधिक है, जो सबसे ज्यादा अभी तक दिया गया है और आने वाले टाइम में कहा गया है कि इससे और भी ज्यादा दिया जाएगा। इस बजट में बोला गया था कि 100 नई योजनाएं जो है शुरुआत की जाएगी, पिचहत्तर हजार करोड़ रुपए जो फंड के लिए नई योजनाओं के लिए यहाँ पर रखे गई थी। अब ये सारी चीजें मैंने आप लोगों के लिए रख दी हैं। ये वही चीजें हैं कि, कि पहले कितना था अब कितना हो गया है। भर्तियों के लिए यहाँ पर सब चीजें हो गई हैं कि नए जो स्टेशन बनाने का निर्माण है उनके लिए 500 करोड़ रुपए यहाँ पर रखा गया है। सारी चीजें यहाँ पर रखी गई हैं। इसके अलावा यात्रियों की बढ़ती उम्मीदों के साथ रेलवे जो वो राजधानी, शताब्दी, दुरंतो, हमसफर जैसी, तेजस जैसी प्रमुख ट्रेनों के हजार से अधिक कोचों के नवीनीकरण की योजना बना रहा है। इन कोचों के अंदरूनी हिस्सों को और आधुनिक लुक देने के लिए और बेहतर यात्री सुविधाओं के लिए सुधार किया जाएगा। तेज गति की जो चलने वाली वंदे भारत ट्रेनों को पटरी पर आने के साथ ही ट्रैक नवीनीकरण के लिए आवंटन को पिछले साल की तुलना में बढ़ाकर सत्रह हजार दो सौ छियानवे करोड़ रुपए, यानी कि और ज्यादा इसके लिए रुपए दे दिए गए हैं। अब तक देखिए 2022-23 के लिए रेलवे बजट को 1.4 लाख करोड़ रुपए दिए गए हैं। इसमें से 1.37 लाख करोड़ जो है पूंजीगत व्यय के लिए, तीन हजार दो सौ सतासठ करोड़ रुपए जो है वो राजस्व व्यय के लिए निर्धारित किए गए हैं।
अब रेलवे का हाल देखिए, जैसे मैंने कहा रेलवे ने बोला कि कोविड नाइन्टीन के कारण जो है बहुत ज़्यादा हालत ख़राब हो गई है रेलवे की, क्योंकि रेलवे जो है वो ग्यारह हज़ार ट्रेनें चलाती थी जो कोरोना काल से पहले। कोरोना काल के बाद जो है इन्होंने ट्रेन तो वापस स्टार्ट की, लेकिन जो सुविधाएं जो देनी थी यात्रियों को, जैसे कि बुजुर्गों को जो किराए में जो छूट मिलती थी वो बंद कर दी। बहुत सारी सेवाएं इन्होंने यहाँ पर बंद कर दी थी। इन्होंने बोला कि देखिए हमें जो फ्रेट और पैसेंजर के ऑपरेशन से कमाई होती है, रेलवे ने बोला, और उसी कमाई से हम क्या है कर्मचारियों की तनख्वाह और पेंशन देते हैं। लेकिन कुछ सालों से वो जो रिवेन्यू बहुत ज़्यादा खराब हो गया, बहुत ज़्यादा बुरी तरह प्रभावित हुआ, जिससे हम वो सब चीज़ें नहीं दे पाए। कोरोना काल के लंबे समय तक ट्रेनें तो बंद रही, पाँच सालों से रेलवे का जो वर्किंग एक्सपेंडिचर है वो बहुत तेज़ी से बढ़ रहा है। अब ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट विषय है कि ये खर्च बढ़ रहा है, क्या वो सही जा रहा है, नहीं जा रहा है। हम बहुत सारी चीज़ें देखते भी हैं कि कितना ज़्यादा भ्रष्टाचार। अब हाल ही में आप देखिए बालासोर के अंदर जो ट्रेन दुर्घटना हुई उसके पीछे रीज़न क्या था कि कहीं सही ढंग से काम नहीं हो रहा है। तो ये सब चीज़ें देखनी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो ये इतना खर्चा बढ़ता जा रहा है, देखिए ग्यारह हज़ार ट्रेनें चलती थी वो बंद हो गई थी, तो इतना ज़्यादा प्रभाव पड़ा होगा रेलवे के अंदर। अब बात कर लेते हैं हम कि रेलवे में क्या नई जॉब आएंगी क्या। एक आरटीआई करते हैं, उनका नाम है चंद्रशेखर गौर। चंद्रशेखर गौर ने आरटीआई लगाई और पूछा कि रेलवे में, ये जून की बात है, अट्ठाईस जून, ये दो हज़ार तेईस है, अट्ठाईस जून दो हज़ार तेईस, इसमें बात बोली गई कि आरटीआई में आप बताइए कि कितने पद रिक्त हैं रेलवे में। तो जून के महीने के आखिर तक बोली गई कि इस महीने के अंत तक रेलवे में दो दशमलव सात चार लाख पद खाली पड़े हैं, ये बात बोली गई है। इनमें से एक दशमलव सात लाख से अधिक सुरक्षा श्रेणी में सूचना अधिकारी यानी आरटीआई में जवाब मिली है। और इसमें कौन-कौन से शामिल है पद, मतलब group A, group B, group C, group D. तो ग्रुप सी में जो है दो लाख चौहत्तर हजार पाँच सौ अस्सी पद रिक्त हैं और इसमें से, इसी में से सुरक्षा श्रेणी में कुल एक लाख सत्तर हजार नौ सौ चौबीस रिक्तियां शामिल हैं, ग्रुप सी में आती हैं ये। अब यहाँ पर एक मिनट, एक मिनट, आरटीआई में जो सामने चीजें आई हैं कि देखिए आरटीआई में ये जवाब दिया गया है कि एक जून के अंतिम तक जो अलग-अलग पद हैं, देखिए स्वीकृत, मौजूद और रिक्त पदों में कितनी कितनी संख्याएं वो यहाँ पर हैं। जो रेलवे के प्रवक्ता हैं अमिताभ शर्मा जी, उन्होंने ये बात बोली कि इस मुद्दे का हल सीधी भर्ती यानी ओपन भर्ती रखी जाएंगी, जल्दी जल्दी उनका प्रमोशन किया जाएगा, जो एग्जाम है उनके माध्यम से जो वो नए नए एम्प्लॉयज़ को यहाँ पे लिया जाएगा, ये सब चीज़ें करके जो है हम इन भर्तियों को भरेंगे। ये सब चीज़ें बोली हैं रेलवे ने अपने जवाब में, ये बहुत बोली।
अब रेलवे के अलग अलग जो ग्रुप वाइज भर्तियां निकालते हैं, जैसे ग्रुप ए हो गया, ग्रुप बी हो गया, ग्रुप सी हो गया, ग्रुप डी। ग्रुप डी आपने देखा होगा, एक एग्जाम होता है जिसके तहत trackman, helper, assistant pointsman, सफाई वाला, वो अभी फिलहाल जो ये सब चीज़ें बंद कर दी गई, गैंग गैंगमैन हो गया, चपड़ासी हो गया, इन सब चीज़ों को लिया जाता है। अब इसके अलावा ग्रुप सी में एनटीपीसी के द्वारा, जिसमें कौन कौन station master, ticket collector, clerk, commercial apprentice हो गया, सुरक्षा कर्मचारी हो गया, ट्रैफिक अप्रेंटिस हो गया, इंजीनियरिंग पद हो गया, इलेक्ट्रिकल, सिग्नलिंग, दूरसंचार, सिविल, मैकेनिकल, इन सब के पद शामिल होते हैं। अब ग्रुप सी से ही ग्रुप बी में जाया जाता है एग्जाम देके, ग्रुप डी भी ग्रुप सी में जा सकता है एग्जाम देके। अब ये ग्रुप ए कहाँ से आता है? UPSC के द्वारा जो एग्जाम दिया होता है वो ग्रुप ए में आते हैं यहाँ पर। अब रेलवे मंत्री ने भी ये जानकारी दी कि दिसंबर 2022 में रेलवे जो मंत्री अश्विनी वैष्णव ने संसद में बताया था कि रेल में तीन दशमलव एक दो लाख अराजपत्रिक यानी कि नॉन गैजेटेड पद रिक्त हैं। सुरक्षा श्रेणी में रेल परिचालन से सीधे तौर पर जो जुड़े कर्मी हैं इसमें है loco pilot, track person, pointsman, electrical worker, signalling, telecom assistant engineer, तकनीशियन हो गए, clerk, guard manager, station master, ticket collector जैसे पद शामिल है। और जो महत्वपूर्ण पदों पर कर्मचारियों की कमी का मुद्दा जो है वो रेलवे यूनियन द्वारा निरंतर उठाया गया है और इन पदों पर रेलवे कर्मचारियों की मांग रही है। देखिए, दरअसल रेलवे यूनियन ने मंत्रालय से रेल पटरियों का रख रखाव, फिटनेस, सीनियर और जूनियर सेक्शन इंजीनियर, गैंगमैन, तकनीशियन के लिए अधिक पदों की मांग की है। इसका जमीनी स्तर पर क्या प्रभाव पड़ा, इस बारे में रेलवे अधिकारी कहते हैं कि कार्यबल पर जबरदस्त प्रभाव है, दबाव है और एक ऑन ग्राउंड स्टाफ को पटरी का निरीक्षण करने के लिए रोजाना आठ से दस किलोमीटर की दूरी तय करनी पड़ती है। देखिए, आप कभी रेल में यात्रा कर रहे हो ना, तो आप देखिए कि आपने एक ऐप खोली होगी, उस ऐप में दिखाया जाता है कि आपने यहाँ से चलना शुरू किया और आपको यहाँ पहुँचना है। तो आप देखिए आठ या दस किलोमीटर के एरिया पे आपको एक स्टेशन दिखाई देगा। उस स्टेशन पर क्या होता है कि ये जो आपके सामने दिख रहे हैं ना, ऑरेंज कलर की शर्ट पहने हुए ट्रैकमैन होते हैं, इनको संभालने के लिए और ऊपर भी इंजीनियर एक जेई होता है, फिर उनके लिए वहां पर एक क्लर्क रखा जाता है। तो सब चीजें रखी जाती हैं। इनके हिसाब से एस एन टी के डिपार्टमेंट भी होते हैं, बहुत सारे अलग अलग डिपार्टमेंट होते हैं। तो ये सारी पटरियों को देखते हैं। आठ से दस किलोमीटर का सेक्शन या आठ मिनिमम से मिनिमम आठ किलोमीटर का सेक्शन जो है वो एक गैंग को दिया जाता है वहां पर। तो आप देखिए उसमें गैंग में जो लोगों की संख्या जो है पच्चीस से छब्बीस निर्धारित की जाती है और हर एक गैंग में इतने बंदे नहीं होते हैं, तो उनके ऊपर काम का दबाव बढ़ रहा है। तो ये बोल रहे हैं कि ये एक बहुत ज्यादा संवेदनशील विषय है जिस पर अधिक ध्यान देने की आवश्यकता है और इनके लिए इतनी दूरी तय करना देखिए बहुत ज्यादा मुश्किल है। रेलवे का क्या है टारगेट? देखिए, अधिकारियों ने कहा कि रेलवे जिसने अक्टूबर 2023 तक एक दशमलव पाँच दो लाख रिक्तियों को भरने का लक्ष्य रखा है, पहले ही एक दशमलव तीन आठ लाख उम्मीदवारों की नियुक्ति पत्र प्रदान कर चुका है। इनमें से नब्बे हजार सेवा में शामिल हो चुके हैं। अधिकारियों ने कहा इनमें से नब्बे प्रतिशत पद सुरक्षा श्रेणी के हैं। ओडिशा के बालासोर में दो जून को हुई भीषण दुर्घटना के कारण रेलवे ने अपने जोन खासकर सुरक्षा श्रेणी में पदोन्नति रिक्तियों को भरने के लिए विशेष अभियान शुरू करने के निर्देश दे दिए हैं।
रेलवे के प्रवक्ता अमिताभ शर्मा ने फिर वही बात बोली कि देखिए रेलवे में हम सीधी भर्ती, शीघ्र प्रोन्नति के माध्यम से इन पदों को भर रहे हैं। ये सारी चीज़ें हो गई। तो ये सब चीज़ें आप देख रहे हैं, भर्ती ऑब्वियसली दो दशमलव सात चार लाख पद जो खाली पड़े हैं अभी हाल ही में, उन सब चीज़ों को आप कैसे भरेंगे? अगर आपके पास पैसे ही नहीं है, पैसे नहीं है तो आप उनकी सैलरी कैसे देंगे? सैलरी नहीं देंगे तो वो सारी चीज़ें जो एक तरीके से पेंशन देने के रुपए नहीं है। तो ये सारी चीज़ें कैसे सोल्व होंगी? सोल्व होंगी एक तरीका है कि बजट जो है वो बढ़ाया जाए रेलवे का, और कोई कारण और कोई तरीका आपके सामने नहीं आता है। रेलवे का बजट बढ़ेगा, बजट बढ़ेगा तो नई नई योजनाएं आएंगी, नई योजनाएं आएंगी, नई ट्रैक लाइन बिछेंगी, नई भर्तियां आएंगी, मैन पावर की जरूरत पड़ेगी। ये सारी चीज़ें जो रेलवे बजट से ही जुड़ी हैं। तो उम्मीद है कि आज का जो टॉपिक है वो आप लोगों को समझ में आ गया होगा। समझ में आया तो मुझे कैसे समझा सकते हैं, ऑब्वियसली लाइक करके, वीडियो को शेयर करके, कुछ ज़्यादा ही पसंद आए हैं तो सब्सक्राइब कर सकते हैं। साथ ही साथ पीडीएफ के लिए मैं बता देता हूँ, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम का एक लिंक दिया मिलेगा, तो जाकर आप वहाँ से इस वीडियो की पीडीएफ जो है वो डाउनलोड कर सकते हैं। तो बस आज के लिए इतना ही था इस वीडियो में। Thanks for watching this video. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।